मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है राजेंद्र प्रताप सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel view point with rajendra. अगर आप टीजीटी पीजीटी कला विषय से तैयारी कर रहे हैं और परीक्षा देना है तो फिर 50 प्रश्नों की प्रैक्टिस सीरीज जारी है और आज उसका 11वां अंक प्रस्तुत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न है, पल्लवों की राजधानी थी, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कांचीपुरम में। अगला प्रश्न है, किसके साम्राज्य में तीन स्थानों बादामी, ऐहोल और पट्टडकल में अनेक मंदिर बने? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी चालुक्य। उड़ीसा के प्रसिद्ध सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नरसिंह देव प्रथम। स्केयर क्रो बहुचर्चित चित्र श्रृंखला किसकी है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए बीसी सान्याल। अगला प्रश्न है, नर्क में दांते और वर्जिल किसका महत्वपूर्ण चित्र था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी यूजीन देलाक्रा का। ओर्नांस में अंत्येष्टि किसका सर्वाधिक महत्वपूर्ण चित्र है जिसे रोमांसवाद की अंत्येष्टि कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी कूर्बे। अगला प्रश्न है कि जहांगीर कालीन चित्र अजमेर में भंडारा किसके संग्रह में है? तो इसका सही उत्तर है option B Prince of Wales संग्रहालय मुंबई में है। ब्रह्मचारिणी किसका प्रसिद्ध चित्र है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अमृता शेरगिल। अगला प्रश्न है कि नटराज की विख्यात तक्षित मूर्ति कहाँ पाई जाती है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी सूर्य मंदिर कोणार्क। पुराने हैदराबाद शहर के मध्य में स्थित सुप्रसिद्ध चार मीनार का निर्माण सन 1591 ईस्वी में किसने करवाया था? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। अगला प्रश्न है, कोणार्क में सूर्य मंदिर को खींचे जाने वाले बड़े रथ में कितने घोड़े दर्शाए गए हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 7 घोड़े। अगला प्रश्न है, अच्छी श्रेणी की बियर किसकी कृति है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए माने। अगला प्रश्न है, पद्मश्री गोदावरी दत्ता किस पेंटिंग के लिए जानी जाती हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मधुबनी।
अगला प्रश्न है, पटना कलम की चित्रकारी की जाती थी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। जैसे कागज में की जाती थी, फिर अभ्रक का भी इस्तेमाल होता था और हाथी दांत पर भी ये चित्रकारी की गई थी। अगला प्रश्न है, नंदलाल बोस का जन्म कब हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 3 दिसंबर अठारह सौ बयासी को। अगला प्रश्न है, शहीद स्मारक कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पटना में। किस चित्रकार का जन्म 16 फरवरी 1937 ईस्वी को सुरेंद्र नगर सौराष्ट्र गुजरात में हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी गुलाम मोहम्मद शेख। अगला प्रश्न है कि 1926-27 ईस्वी के दौरान मोहनजोदड़ो के एच आर क्षेत्र से प्राप्त एक नर्तकी की कांस्य मूर्ति को कहाँ प्रदर्शित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। अगला प्रश्न है कि वह शैलाश्रय जो उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में सुयाल नदी के किनारे स्थित है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए लखुडियार। अगला प्रश्न है, गुप्त युगीन खड़े हुए बुद्ध की प्रतिमा कहाँ सुरक्षित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए राजकीय संग्रहालय मथुरा में। लघु चित्रण में लेपिस लाजुली में कौन सा रंग प्राप्त होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अल्ट्रामेरिन यानी नीला रंग। अगला प्रश्न है, किसके काल में मुगल लघु चित्रण वैज्ञानिकता व यथार्थता के उच्चतर को प्राप्त था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी जहांगीर के समय में। आरंभिक रेखांकन, पृष्ठभूमि, आकृति कार्य, व्यक्ति चित्रण व पूर्ण बाह्य रेखांकन लघु चित्र कार्यशाला में विभिन्न कलाकारों की योग्यता के आधार पर बांटा गया था। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी मुगल लघु चित्रण में। अगला प्रश्न है, गुमान द्वारा चित्रित जयपुर शैली का चित्र राम भरत मिलाप में कितनी मानवाकृतियां हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 40 से ज्यादा। पहाड़ी लघु चित्रों के अंतर्गत बसोहली शैली में चित्रित रसमंजरी पर किस शैली का प्रभाव है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी प्रारंभिक पश्चिमी भारतीय लघु चित्र। अगला प्रश्न है कि बंगाल चित्र शैली में वास चित्रण कहाँ से प्रभावित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी जापानी चित्र।
अगला प्रश्न है कि कृष्ण रेड्डी ने किस माध्यम में अपने काम किए हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी एचिंग। वे कौन भारतीय मूर्तिकार थे जिन्होंने अपने मूर्ति शिल्प में अपने ही जनजातीय जीवन को दर्शित किया? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी राम किंकर बैज। राजा रवि वर्मा ने पौराणिक कथाओं पर आधारित अपने चित्रों को आम जन तक पहुंचाने के लिए इनमें से किस छापा कला की तकनीक का प्रयोग किया? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ओलियोग्राफी। देवी प्रसाद राय चौधरी द्वारा निर्मित श्रम की विजय मूर्ति निम्नलिखित में से कहाँ संग्रहित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय, नई दिल्ली। अगला प्रश्न है कि वॉश चित्रण तकनीक में अंतिम प्रक्रिया निम्नलिखित में से कौन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी टिंट लगाना। अगला प्रश्न है, नंदलाल बोस द्वारा निर्मित हरिपुरा अधिवेशन के सभी चित्रों का विषय इनमें से कौन सा था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दिनचर्या। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय महिला चित्रकार का जन्म हंगरी देश में हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अमृता शेरगिल। अवनींद्र नाथ टैगोर के किस विद्यार्थी के द्वारा पार्थ सारथी चित्र चित्रित किया गया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नंदलाल बोस। अमृता शेरगिल द्वारा चित्रित तीन लड़कियों का माध्यम निम्नलिखित में से क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तैल। निम्नलिखित में से राम किंकर बैज द्वारा निर्मित शिल्प संथाल परिवार का समय क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा सम्मेलन के लिए प्रदर्शित सभी चित्र निम्नलिखित में से किसके द्वारा चित्रित हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नंदलाल बोस। भारतीय चित्रकार गुलाम रसूल संतोष द्वारा चित्रित चित्र बिना शीर्षक में ज्योतिर्लिंग को किस रंग में दिखाया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सफेद रंग में। अगला प्रश्न है, सोमनाथ होर द्वारा निर्मित छापा चित्र बच्चे की तकनीक क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी एचिंग एवं क्वांटेंट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कला के तत्व का भाग नहीं है? तो दिए गए ऑप्शन में ऑप्शन सी चित्रकला।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रंग गर्म रंग समूह का हिस्सा नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नीला, ये ठंडा रंग है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में निम्नलिखित में से कौन सी कला का अवशेष नहीं मिलता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी संस्थापन कला। लघु चित्रों में प्रयोग होने वाली तूलिका यानी कि ब्रश निर्मित हुई थी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गिलहरी के बाल से। अगला प्रश्न है, किशनगढ़ शैली में निहालचंद द्वारा चित्रित मंडप में कृष्ण और राधा जो कि 1750 ईस्वी में बनाया गया था, ये चित्र किस के संग्रह में इस समय संग्रहित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इलाहाबाद संग्रहालय प्रयागराज में। अगला प्रश्न है, गायों से घिरे कृष्ण बांसुरी बजाते हुए, ये 1977 का चित्र है और इस समय राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। तो प्रश्न यह है कि यह चित्र किस शैली में बनाया गया है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी बीकानेर की शैली में। अगला प्रश्न है कि व्यापक रूप से राजस्थान के सभी लघु चित्रकारियों में सबसे विशिष्ट शैली जो अपनी उत्कृष्ट बनावट और धनुषाकार भावों से बने चेहरे, कमल की पंखुड़ी के समान हल्की गुलाबी रंग की आंखें, झुकी हुई पलकें, एक सुगठित नुकीली नाक और पतले होंठ जैसी विशेषताओं के लिए पहचान रखती हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी किशनगढ़ शैली। अगला प्रश्न है, रागमाला पाली में चित्रित एक आरंभिक चित्र संग्रह है जो कलाकार वीरजी द्वारा 1623 ईस्वी में चित्रित किया गया। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जोधपुर चित्रकला शैली। अगला प्रश्न है, किसके समय चित्रकला में नाथ गुरुओं के चित्र मिलते हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मानसिंह। गोधुली का समय नामक चित्र है जो 1780 ईस्वी में बनाया गया और इस समय राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित किया है। तो ये चित्र जो है किस शैली का चित्र है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जयपुर शैली का। अगला और अंतिम प्रश्न है, किस शैली में बड़े आकार की आकृतियां और जीवंत आकार के छवि चित्रों का निर्माण किया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी जयपुर शैली में। तो ये थे कुल 50 प्रश्न जिनका अभ्यास आप कई बार कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में 50 नए प्रश्नों के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।